दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन पर क्लिक करें और बेल का आइकन आइकन आउन करें ताके जो भी वेकैंसी से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुंच सके हाई दोस्तो मेरा नाम है शाकीब और आप देख रहा है यूटूब चैनल रामगा टैग दोस्तो आज का जो वीडियो है जो जौब का अपडेट मैं लेके आया हूँ वो मल्टी टास्किंग इस्टाप का जौब निकला है जी हाँ दोस्तो इसमें पोस्ट नेम जो बताया जा वो भी हम आपको बताएंगे तो चलिए दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं वीडियो को स्टाट करने से पहले आप से रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप चैनल पर नए महमान है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए बिना टैम गवाई वीड तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते यहां पे यह जौब का अपडेट निकाला गया है जिसमें टोटल पोस्ट संख्या बताया जा रहा है 3280 और मल्टी टास्किंग इस्टाप का यहां पे निकाला गया है पोस्ट जिसमें वेल्डर फीटर इलेक्टरिशियन और कीचन हेल पर का पोस्ट निकाला गया है इस वीडियो को स्टाट करने से पहले आपको हम बताना चाहेंगे जार्खंट पुलीस का कुछ अपडेट आया है जौब निकल गया है अपडेट नहीं जौब निकल गया है जिसमें इंटर्व्यू के अधार पे सेलेक्शन हो रहा है लेकिन उसमें सीट्स बहुत कम है तो कौन-कौन सी पोस्ट निकाली गई है जार्खंट पुलीस में उसका वीडियो मैं आपको कल दे दूँगा तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ता हूँ अंतिम्ति थी जो इसका बताया जारा इस फॉर्म का 184-2018 इसमें जो टोटल पचासी एक्जामिनेशन सेंटर जो यहां बताया गया लखनव धनबाद रांची जमसेथपूर पटना तो यह पांच जगह पे आपको एक्जाम लिया जाएगा जिसमें दसवी पास और आईटी आई दोनों आवेदन कर सकेंगे तो दसवी पास भी भर सकते हैं और आईट 20,000 से 30,000 तक यदि आप फिटर में भरते हैं तो वेल्डर में भरते हैं तो आपको 20,000 से 25,000 रुपया दिया जाएगा और दसवी पास के लिए यहां पे जो पोस्ट निकाला गिया है इलेक्ट्रीशियन हेलपर और कीचन हेलपर तो यह दो पोस्ट निकाला गिया है इसका एज लिमिट 18-25 साल है और कीचन हेलपर का भी 18-25 साल है एलेक्ट्रिशियन हेलपर में जो सैलरी बताया गिया 18-25,000 और कीचन हेलपर में जो सैलरी बताया गिया 22,000 से 25,000 रुदेनी की बात की जा रही है यह फौर्म जो है दोस्तो आपको ऑफ-लाइन अपलाइ करना है और किस तरह करना है वो हम आपको बता देते हैं सबसे पहले आपको अपना education qualification का जितना भी certificate है matrix और ITI उसका आपको जेरोक्स कर लेना है और उसको आपको लगा लेना है उसके बाद आपको दो लिफाफा लेना है एक लिफाफा में आपको अपना self address लिखना है और उसमें 40 रुपिया का dark ticket लगाना होगा जो कि वो लिफाफा अंदर में रहेगा और जो बाहर में लिफाफा रहेगा दोस्तों उसमें आपको left side में अपना address लिखना है और right side में इसका address लिखना है यहां से job निकला है इसका address देखिए यहां पे लिखा हुआ इंडो meridian technical of shore service बक्सी का तलाब चंदरीका देवी रोड लखनाव उत्तर परदेश तो उत्तर परदेश का address यहां पे दिया गया है इसका contact नमबर भी दिया हुआ है तो आपको इस address पे post कर देना है जैसा कि इसका accredit मैंने आपको बताया 18.4.2018 उसके साथ आपको यह form भी भरना होगा तो यहां पे देख लीजिए इसका form इस तरह से है वीडियो के description में आप चले जाएए वहां पे आपको link मिल जाएगा वहां से आप जाकर इस form को download कर सकते हैं और form को download करने के बाद आपको भरना होगा और इसमें photo लगा कर आपको इसे post करना होगा दो photo आपको लगाना है एक उपर में एक नीचे में और इसके साथ आपको दो passport size photo भी देना होगा तो इस तरह आप form को भेज सकते हैं फॉर्म को भेजने के लिए आप डाक के माध्याम से आप इसको भेज सकते हैं तो आसा करता हूँ वीडियो में सारा कुछ समझ में आ गया होगा अगर कुछ समझ नहीं आता है तो comment box में सवाल कर सकते हैं मैं जरूर आपको reply करूँगा वीडियो पसंद आता है तो like कीजिएगा और channel पर नए महमान है तो channel को जरूर से subscribe कर लीजिए चलिए आज के लिए इतना ही कल फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए ध्यान रखेगा दोस्तों अपना take care और bye